फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम PNB, SBI और Bank of baroda के स्टॉक के बारे में। इन तीनों शेयरों के बारे में दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि यहाँ पे आपको कितना टारगेट्स देखने को मिल सकता है आपको अगले हफ्ते, क्योंकि अगला हफ्ता बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हफ्ता है because आपको देखने को मिलेगा कल PNB के नतीजे आएंगे नहीं दो अगस्त को, फिर आपको SBI अपने इसी वीक में रिजल्ट्स पेश करने वाला है और Bank of baroda भी अपने नंबर्स पेश करने वाला है। तो ये हफ्ता इन तीनों शेयरों के लिए काफ़ी ज़रूरी है because इनकी क्यू वन की अर्निंग्स आपको आती हुई देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि आपको कैसा रहता हुआ देखने को मिल सकता है ये सारे शेयर, क्या यहाँ पे तेज़ी बन सकती है, क्या यहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से आप नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाना। तो फ्रे-, तो फ्रेंड्स, आपको देखने को मिलेगा कि हमारा दूसरा चैनल भी the Share Bazar, यहाँ पे लगातार वीडियोस आती हुई देखने को मिल रही है। हर दो दिन में दोस्तों एक वीडियो मैं अपलोड कर देता हूँ और चार वीडियोस टोटल मैं डाल चुका हूँ। तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आती हुई देखने को मिलती है, केस स्टडी आती हुई देखने को मिलती है, तो आप जाके ये वीडियोज़ भी चेकआउट कर सकते हैं। इसकी चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, तो आप जाके चेकआउट ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं हम पंजाब नेशनल बैंक के ऊपर। तो फ्रेंड्स, पंजाब नेशनल बैंक आप देखिए यहाँ पे जो फ्राइडे को क्लोजिंग देता है, जहाँ पे ओपन हुआ वहाँ पे ही क्लोजिंग देता हुआ नजर आया, कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिला। चालीस का हाई बनता हुआ यहाँ पे आपको पंजाब नेशनल बैंक के अंदर देखने को मिला था। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि PNB के अंदर आपको कोई खास इतनी तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। लगातार अब शेयर देखिए आपको यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। पहले आपको देखने को मिला था कि 43, 44 रुपए के आसपास करता था, लेकिन जब से वहाँ से गिरा है तब से देखिए शेयर आपको यहाँ पे 38, 39, 40 के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। और सबसे बड़ी बात 40 रुपीज़ एक रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसको अगर क्रॉस करेगा तब दोस्तों यहाँ पे आपको तेज़ी बनती हुई देखने को मिलेगी। लेकिन डेफिनेटली नतीजों से पहले स्टॉक के अंदर यहाँ पे आपको मूव आता हुआ देखने को मिल सकता है। याद रखिए नतीजे कल आने वाले हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है आपके लिए, because कल आपको PNB के फाइनेंशियल रिजल्ट आते हुए देखने को मिलेंगे क्यू वन के। और क्यू वन के नतीजे आपको पता है बेहद ज़्यादा ज़रूरी होते हैं कंपनी को लेके, because यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि किस बार कैसा कंपनी का कोविड के ऊपर इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिला है, क्या कोविड की तरफ से क-, आपको कंपनी का बिजनेस डाउन जाता हुआ देखने को मिला। तो ये डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको इवेंट रहता हुआ देखने को मिलेगा, जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन आती हुई नजर आएगी। इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा कैसे कंपनी के क्यू फोर रिजल्ट आए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात जो यहाँ पे हमको PNB के अंदर देखने को मिलने वाली है कि क्या PNB अब आपको वापस से तेज़ी करके दिखा सकता है, because last time दोस्तों नंबर्स काफ़ी बढ़िया निकल के आए थे, लेकिन उसके बावजूद देखिए स्टॉक के अंदर कोई खास मूव देखने को मिला नहीं। स्टॉक लगातार दोस्तों नीचे जाता गया और अभी भी हमको यही देखने को मिला कि कोई खास मूव बन नहीं रहा है। 46.35 का देखिए 52 वीक हाई बनता हुआ देखने को मिलता है 19 फरवरी को, और उसके बाद से आपको लगातार देखने को मिल रहा है कि शेयर एक कंसोलिडेशन वाले जोन में आपको मूव करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है PNB के लिए कल का दिन। अगर हम वॉल्यूम्स के ऊपर बात करें तो वॉल्यूम्स आपको देखने को मिलेगी करीबन चार करोड़ छप्पन लाख शेयर ट्रेड होते हुए नजर आते हैं फ्राइडे को, जिसमें 17% के आसपास की डिलीवरी थी, जो करीबन 80 लाख शेयर्स आपको जाते हुए देखने को मिले थे। तो करना क्या है दोस्तों कल PNB के अंदर, देखिए चार्ट में सब सिर्फ साफ साफ दोस्तों एक रेजिस्टेंस शो करता है, वो है 40 रुपीज़ का। अगर चालीस रुपये के रेजिस्टेंस को शेयर क्रॉस करने में कामयाब होता है तो आप मान के चलिए एक बढ़िया तेज़ी आपको Pnb में आती हुई देखने को मिल सकती है। तो जिन लोगों को खरीदारी करनी है वो क्या करें, सबसे पहले करंट लेवल के आसपास बाय करके रखें। स्टॉक का टारगेट रखें कल का फोर्टी वन रुपीज़ का, स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है दोस्तों यहाँ पे आपको कल के लिए, वो होगा करीबन थर्टी नाइन रुपीज़ का। तो फ्रेंड्स ये बात हो गई यहाँ पे Pnb की। अब बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। इसके नंबर्स भी आपको इस हफ्ते आते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स SBI के नंबर्स आने वाले हैं, आपको याद रखिएगा इस हफ्ते। लेकिन उससे पहले आप देखिए स्टॉक यहाँ पे कोई खास तेज़ी करके नहीं दिखा पाया, लेकिन आपको फ्राइडे को इसका 52 वीक हाई लगता हुआ देखने को मिला था और स्टॉक अब आपको 450 के जोन के आसपास जैसे जाता हुआ देखने को मिला। फिर एक गिरावट देखने को मिली यहाँ पे फ्राइडे के सेशन में 431.8 के आसपास की क्लोजिंग है, नौ रुपये पचहत्तर पैसे देखिए आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। 2.21% तक की गिरावट यहाँ पे आपको SBI के अंदर दर्ज होती हुई नजर आई है। अब SBI में दोस्तों इंपॉर्टेंट क्या है कि SBI आपको फोर फिफ्टी रुपीज़ का लेवल कैसे दिखाएगा। देखिए हमको पिछले दो तीन क्वार्टर्स में से लगातार देखने को मिल रहा है, जब भी SBI के नंबर्स निकल के आए तो उसको मार्केट ने बहुत पॉजिटिव लिया है, बिकॉज कंपनी के नंबर्स काफ़ी बढ़िया निकल के आ रहे हैं। अब देखिए पिछले पाँच दिन के अंदर शेयर के अंदर क्या हुआ है, पिछले पाँच दिन के अंदर स्टॉक ने देखिए जो फॉर्मेशन फॉर्म किया है ये एक फॉर्मेशन बुलिश पैटर्न का था, लेकिन जिस तरह से फ्राइडे को अपने हाई से गिरता हुआ नजर आया, फिफ्टी टू वीक हाई दोस्तों जो आपको बनता हुआ देखने को मिलेगा वो बनता हुआ देखने को मिला है करीबन four hundred and forty four rupees के आसपास का, four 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 point four zero का। तो जो फिफ्टी टू वीक हाई लगता हुआ देखने को मिला है वहाँ से स्टॉक आपको डाउन जाता हुआ देखने को मिला और सारे बैंक्स के अंदर देखिए प्रेशर क्रिएट हुआ था फ्राइडे के सेशन में और इसमें SBI का भी पार्टिसिपेशन था। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि SBI में नंबर्स जब भी निकल के आते हैं तो स्टॉक बढ़िया परफॉर्म करता है। तो मुझे नहीं लगता कि देखिए SBI में यहाँ पे गिरने की कोई ज़्यादा संभावना है, स्टॉक बढ़िया कर सकता है और नंबर्स निकलने के बाद तो और भी बढ़िया कर सकता है। तो याद रखिए जिन लोगों को यहाँ पे खरीदारी करनी है वो क्या करे। सबसे देखिए अगर हम वॉल्यूम्स की बात करें फ्राइडे के सेशन में, तो फ्रेंड जो आपको वॉल्यूम्स आती हुई देखने को मिली है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। करीबन यहाँ पे तीन करोड़ इक्यावन लाख शेयर दोस्तों ट्रेड होते हुए नजर आया था। याद रखिए फिफ्टी टू वीक हाई आपको तीस जुलाई को ही बनता हुआ देखने को मिला था four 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 point four zero का, जो पे साफ साफ आपको बनता हुआ देखने को मिल रहा है। अब डिलीवरी पे नोट करिए, डिलीवरी कितनी आई है, डिलीवरी करीबन थर्टी नाइन परसेंट के आसपास आती हुई देखने को मिली है, एक करोड़ सैंतीस लाख शेयर्स। और ये दोस्तों डिलीवरी हमको साफ साफ दिखाता है कि लोग अपनी पोजीशंस बना के रखे हैं। लोग सबसे बड़ी बात क्या है, यहाँ पे बाइंग करने की चेष्टा कर रहे हैं रेदर देन सेलिंग। और अगर दोस्तों यहाँ पे बाइंग होगी तो डेफिनेटली दोस्तों तेजी आपको बनती हुई देखने को मिलेगी मिलेगी। और यहाँ पे मुझे लगता है कि देखिए जिन लोगों ने पोजीशंस बना रखी है वो डेफिनेटली होल्ड कर रखेंगे, because SBI और नंबर्स जो किसके रिजल्ट्स निकल के आते हैं इसका बहुत बढ़िया कनेक्शन है। जब भी नंबर्स निकल के आए तब स्टॉक ने बढ़िया किया है। इस बार देखना वो कैसे नंबर्स निकल के आते हैं। बट यही कहूँगा कि स्टॉक के अंदर फोर फिफ्टी जाने के चांसेस आपको इस हफ्ते काफ़ी देखने को मिलने वाले हैं। तो करना क्या है, करंट लेवल के आसपास बाय करके चलिए इस शेयर को। शेयर का जो यहाँ पे लक्ष्य रखना है दोस्तों, यहाँ पे आपको मंडे का मुझे लगता है कि देखिए स्टॉक यहाँ पे जाता हुआ देखने को मिल सकता है आपको करीबन 438 से 445 रुपीज़ के जोन के बीच में। स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है आपको 425 रुपीज़ का।
तो चलिए ये बात हो गई यहाँ पे PNB की, ये बात हो गई SBI की। अब बात करते हैं Bank of baroda, जो आपको अपने Q four numbers sorry Q one numbers यहाँ पे लाता हुआ देखने को मिलने वाला है अगले हफ्ते। तो फ्रेंड्स Bank of baroda ने यहाँ पे 80.30 पे क्लोजिंग दी है, 30 पैसे आपको गिरता हुआ देखने को मिला है, 0.37% की गिरावट आपको यहाँ पे Bank of baroda के अंदर दर्ज होती हुई नजर आई है। Bank of baroda दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि ज़्यादा बढ़िया नहीं कर पाया और बेसिकली हम कह सकते हैं कि जिस तरह से PNB आपको परफॉर्म करता हुआ देखने को मिलता है, ऑलमोस्ट सेम टू सेम दोस्तों चार्ट पैटर्न यहाँ पे भी फॉर्म होता है, जितना वो गिरता है वही यहाँ पे भी देखिए आपको गिरता हुआ देखने को मिलता है in terms of percentage. And पिछले 5 दिन के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा BOB थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश किया और करीबन 0.81% ऊपर बंद हुआ है, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि eighty one rupees, eighty two rupees के जोन को काट नहीं पाया। एटी टू रुपीज़ दोस्तों एक यहाँ पे रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलता है और ये रेजिस्टेंस डेफिनेटली दोस्तों अभी अभी आपको यहाँ पे बनता हुआ देखने को मिल रहा है। लगातार हमको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा कि 82, 85 ऐसे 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 लेवल्स है जहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपको देखिए तेज़ी या फिर गिरावट दोनों बनती हुई देखने को मिलती है। और लगातार हमको देखने को मिल रहा है कि BOB एक रेंज बाउंड ट्रेड करता हुआ देखने को मिलने वाला है और लगातार ये हो भी रहा है। पिछले आप याद रखिएगा 89 रुपीज़ के आसपास का हाई बनने के बाद, पिछले एक दो महीने की बात कर रहा हूँ, उसके बाद से देखिए लगातार स्टॉक के अंदर यहाँ पे गिरावट बनी, 78, 77 तक गया और फिर वहाँ से देखिए बाउंस बैक स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा है। और पिछले एक महीने में बेहतरीन देखिए कह सकते हैं कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग या सॉरी यहाँ पे आपको देखिए शॉर्ट्स लगते हुए देखने को मिले और अब दोस्तों शॉर्ट कवरिंग की बाड़ी यहाँ पे आपको आती हुई देखने को मिलने वाली है। तो जिन लोगों को देखिए खरीदारी करनी है वो क्या करें, लेकिन देखिए उससे पहले आपको याद रखना है क्यू वन रिजल्ट्स आने वाले हैं। याद रखिएगा 7 अगस्त को इसके नंबर्स आने वाले हैं। और लास्ट टाइम दोस्तों कंपनी के जब क्यू फोर नंबर्स निकल के आए थे तो उनमें साफ-साफ दोस्तों लॉस आपको देखने को मिला था। तो ये बहुत ही क्रूशियल रहने वाला है कि कंपनी का कैसा इस बार बिजनेस देखने को मिलता है, क्या कोविड के कारण इसका बिजनेस भी इफेक्ट होता हुआ देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है हफ्ता Bank of baroda के लिए, क्योंकि नंबर्स के ऊपर स्टॉक आपको पूरा पूरा रिएक्ट करता हुआ नजर आएगा। तो जिनको यहाँ पे बाइंग करना है वो क्या करे, देखिए करंट लेवल के आसपास बाइंग करने का सजेशन मैं आपको दूँ तो डेफिनेटली हाँ दे सकता हूँ। यहाँ पे करंट लेवल के आसपास ले सकते हैं। अभी भी देखिए स्टॉक आपको 19 फरवरी 2021 को अपना हाई बनाता हुआ देखने को मिलता है, उसके बाद से लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और वॉल्यूम्स भी आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे ठीक ठाक वॉल्यूम्स हमको देखने को मिल रही है। डिलीवरी भी देखिए करीबन 23-24% के आसपास है। तो करंट लेवल के आसपास बाय करिए। यहाँ पे कल का लक्ष्य रखिए एटी टू रुपीज़ का, स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है दोस्तों। यहाँ पे आपको कल के लिए होगा करीबन सेवेंटी नाइन रुपीज़ एंड थर्टी पैसा का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.